हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल Maths Wallah पे आपका स्वागत है। मैं हूं Vineet Loomba और आज हम डिस्कस करने वाले हैं dropper strategy for JEE 2021। फिर से हमेशा की तरह मैंने तीन कैटेगरीज में डिवाइड करा है और हमारी आज की क्लास के की पॉइंट्स ऑफ डिस्कशन होंगे। पहला क्वेश्चन जो मेरे पास पिछले कुछ दिनों से आया है जब से मैंने jee 2021 की स्ट्रेटजी की वीडियो बनाई है, तो ये है कि भाई मेरे को ड्रॉप करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए, कौन से फैक्टर्स का मेरे को ध्यान रखना चाहिए, ये मैं बात डिस्कस करूंगा। फिर अगर मैं ड्रॉप कर रहा हूं तो मेरे को जनवरी सेशन टारगेट करना चाहिए कि अप्रैल का सेशन टारगेट करना चाहिए, ये मैं आपसे डिस्कस करूंगा अलग-अलग कैटेगरीज में। एंड अगर आप राम श्याम या आम कैटेगरी में हैं तो कौन सी कैटेगरी वालों को, बच्चों को सेल्फ स्टडी से काम चल जाएगा, कौन से ऐसे बच्चे होंगे जिनको कोचिंग लेनी पड़ेगी या फिर जिनको कोचिंग एडवाइजेबल है ना। और लास्ट में we will also be discussing आपको कौन सी books, notes, study material discuss, अ, करने चाहिए, पढ़ने चाहिए, ये सारा कुछ हम डिस्कशन आज के वीडियो में करने वाले हैं। ऑलराइट, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो सबसे पहले तो मैं आपको ये बात बताऊं कि यार जो ड्रॉप करने का आपके अगर मन में ये है कि अगर मैं ड्रॉप करूंगा तो लोग क्या सोचेंगे, सोसाइटी क्या सोचेगी, तो ऐसा कोई डिसीज़ नहीं है, है ना, ये कोई सोशल स्टिग्मा नहीं है कि भाई जिसने ड्रॉप किया है वो नालायक बच्चा है, जिसने ड्रॉप करा है वो ज़िंदगी में पीछे रह गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। सो, सबसे पहले तो आप अगर ड्रॉप करने का सोच रहे हैं या उस पर विचार कर रहे हैं, if you are thinking about dropping, if you are discussing with your parents, with your teachers about dropping, first of all keep this thought out of your mind that drop से आपकी सोसाइटी में कोई आपकी रिस्पेक्ट कम होगी या फिर प्लेसमेंट में आपको किसी तरह का कोई भी लेट से हिंड्रेंस आएगा ना, कॉलेज में किसी तरह का आपको एक सोशल स्टिग्मा फेस करना पड़ सकता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। No one will care when you are in a good college. किसी को फ़र्क नहीं पड़ रहा कि आप ड्रॉप करके आए हो और या फिर आप ट्वेल्थ के बाद डायरेक्टली आए हो। आप ये समझो ना यार, अगर आपने ड्रॉप करके अगर ये एक बुरी बात होती, मान लो ड्रॉप करना बुरी बात होती, ड्रॉप करने वाले बच्चे अगर मान लीजिए सोसाइटी या फिर आपके फ्रेंड्स या टीचर्स या प्लेसमेंट वाले या कंपनीज वाले अगर उनको ये समझते कि ड्रॉप करने वाला बच्चा नालायक है या ड्रॉप करने वाला बच्चा ज़्यादा हार्ड वर्किंग नहीं है, जो, अ, ड्रॉप करने वाला बच्चा आप कहिए स्मार्ट नहीं है, ड्रॉप करने वाला बच्चा इंटेलिजेंट नहीं है, अगर ऐसा होता, अगर ऐसा होता तो भाई फिर ड्रॉप का जो फैक्टर है, जो ड्रॉप का आपको एक चांस दिया जाता है, वो चांस देते ही क्यों?
भाई अगर ड्रॉप करना अलाउड नहीं होता तो ड्रॉप कोई करता ही नहीं ना। अब ड्रॉप करना अलाउ किया है तो मतलब सब लोग मानते हैं कि ड्रॉप एक साल का हो या दो साल का हो, उससे कोई खास फर्क नहीं पड़ेगा, राइट। सो आपको ड्रॉप का डिसीजन लेते समय इस पॉइंट पे बिल्कुल भी डिस्कस नहीं करना है कि लोग क्या सोचेंगे, लोग जो मर्जी सोचते रहे। ड्रॉप अगर आप करना चाहते हैं तो some other factors will be there that will help you in dropping, not this particular factor, and this factor will not be stopping you from dropping also. Okay, तो now let us discuss category wise. सबसे पहले अगर मैं राम कैटेगरी की बात करूं तो राम कैटेगरी में मैं वो रखो लोगों को रख रहा हूं जो लोग डबल droppers है ना। डबल ड्रॉपर मतलब कि एक साल हमने ड्रॉप कर लिया और अब हम दोबारा से ड्रॉप करने का सोच रहे हैं, मतलब हमारे अच्छे मार्क्स नहीं आए। अब इस पे आपको सोच विचार करना पड़ेगा, बहुत ही टफ डिसीजन है क्योंकि आप एक साल अपना ड्रॉप कर चुके हो, अब सेकंड ईयर में डिसीजन लेना बहुत टफ है। मैं आपको बिना पहचाने इस पे गाइड नहीं कर पाऊंगा इस कैटेगरी पे। क्यों? क्योंकि कई सारे फैक्टर्स होते हैं। आपने ड्रॉप किया तो क्या आप ड्रॉप ईयर में पढ़े थे अच्छे से, क्या आपने वहाँ पे तब कोचिंग ली थी या सेल्फ स्टडी कर रहे थे, क्या आपने टाइम टेबल बनाया था, फॉलो किया था? अगर ये सब करने के बाद भी आपका रैंक नहीं आ रहा है तो क्या प्रॉब्लम है? क्या पता आपका जो माइंड है वो एप्टीट्यूड वाला हो, इंजीनियरिंग वाला ना हो, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स आपको कम समझ में आते हो, आपका कुछ लाइफ में कुछ और एम रहा हो ना, ये भी हो सकता है। तो ज़बरदस्ती हम अपने आप को इंजीनियरिंग में घुसाएंगे तो फिर इंजीनियरिंग नहीं आ पाएगी ना, दिमाग में नहीं घुस पाएगी। तो ये एक फैक्टर हो सकता है। या फिर ऐसा हो सकता है कि आप ड्रॉप ईयर में सिंसियर ही नहीं थे, तो अगर आप ड्रॉप ईयर में सिंसियर नहीं थे तो क्या गारंटी है कि आप अगले साल भी आप सिंसियर होगे? क्या ये आपने सोचा है कि आप सिंसियर होंगे कि नहीं? तो इसलिए बेस्ट थिंग इज, जो भी लोग डबल droppers हैं, या तो आप मेरे को अपनी पूरी कहानी बताओ कमेंट सेक्शन में, पूरी लंबी चौड़ी कहानी बताओ कि सर ऐसा ऐसा है, मैंने ये ये किया था, इलेवेंथ में मैं यहाँ पे था, ट्वेल्थ में मैं यहाँ पे था, ड्रॉप मैंने यहाँ पे किया, ऐसा ऐसा पढ़ा, अभी मेरे इतने नंबर आए हैं, मैं इतने चाहता हूँ, तो मेरे को ड्रॉप करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। तो अपनी कुछ हिस्ट्री आपको बतानी पड़ेगी, तभी मैं आपको इसके बारे में बता पाऊंगा। नहीं तो आपके जो करंट टीचर्स रहे हैं, जिन्होंने आपको पिछले साल पढ़ाया है, वो लोग आपको बेस्ट गाइड कर सकते हैं अगर आप डबल ड्रॉपर की कैटेगरी में फॉल कर रहे हो। फिर हमारी जो अगली कैटेगरी है वो है शाम कैटेगरी। मेरे को कैटेगरी बताना आप किस किस में, अ, ड्रॉ, अ, बेसिकली फॉल कर रहे हो कमेंट सेक्शन में, so that I can also have an idea कि आप लोग, अ, का प्रेपरेशन लेवल अभी कितना कितना है। तो ये कैटेगरी में मैं उन droppers को रख रहा हूँ जिनके इस साल 98 परसेंटाइल के ऊपर बन रहे हैं या बन जाएंगे, ठीक है। मतलब आपका jee 2020 में जो स्कोर है सितंबर सेशन का वो 98 परसेंटाइल के ऊपर है और आप उसको इम्प्रूव करना चाहते हो ना, you are Whole point is to fine tune your preparation and आप ऑलरेडी कोचिंग ले चुके हो, आपके पास पूरा स्टडी मटेरियल है ना, सारा कुछ तुम्हारे पास है, बस तुम्हें इस साल उतना समय नहीं मिल पाया, तुमने थोड़ी लेट तैयारी करी थी, तो आप अपने आप को शाम कैटेगरी में रख सकते हो। अगर आपने पहले कोचिंग ले रखी है, आपके पास कोचिंग का स्टडी मटेरियल है, आपका 98 परसेंटाइल आ चुका है एंड आप अपने परसेंटाइल को इम्प्रूव करना चाहते हो, तब आप शाम कैटेगरी में हो। तो शाम कैटेगरी वालों का मेन एम क्या है? रैंक इंप्रूवमेंट करना, राइट। तो आप लोगों का जो टारगेट होगा सबसे पहले वो आप जनवरी सेशन को टारगेट रखें, क्योंकि आप 98 परसेंटाइल पे ऑलरेडी हैं, तो आपको बस फाइन ट्यून करना है, तो अगले 3-4 महीने में आप इजीली फाइन ट्यून कर सकते हैं और अपना बेस्ट दे सकते हैं जनवरी में। फिर आपके पास अप्रैल में भी सेशन होगा तो उसमें आप उसको और बेस्ट करिएगा और एडवांस की भी प्रेपरेशन साथ में कर सकते हैं ना। तो सबसे पहले आपको JEE Main जनवरी पे फोकस करना चाहिए। अगर आपके 98 परसेंटाइल आए हैं, अगर आप कोचिंग ले रखे हो, आपके पास मटेरियल है एंड आपका एकमात्र मोटिव जो है वो रैंक इंप्रूवमेंट का है। बुक्स स्टडी मटेरियल की बात करूं, नोट्स की बात करूं, तो वो आपके पास ऑलरेडी हैं, ठीक है, that you already have. And अगर मैं ये बात करूं कि आपको सेल्फ स्टडी करना चाहिए कि कोचिंग लेना चाहिए, तो आई सजेस्ट कि आप सेल्फ स्टडी से भी काम चला सकते हैं, बिकॉज आपके पास सारा कुछ है। बट फिर भी, फिर भी अगर आपको लगता है कि यार आ, मेरे को डेफिनेटली गाइडेंस की ज़रूरत है, तो आप गाइडेंस ले सकते हैं, कोचिंग कर सकते हैं। बट आपको मैं आ, मतलब ज़्यादा ये बेसिकली डिसीजन मैं आपके ऊपर ही छोड़ता हूँ यार कोचिंग वाला, बिकॉज इसमें क्या है कि आपके पास ऑलरेडी आप कोचिंग ले चुके हो, 98 परसेंटाइल आपका आ चुका है, अब आप ड्रॉप कर रहे हो, तो कोई बड़ी बात नहीं है। आप घर पे बैठ के सेल्फ स्टडी से सारी रिवीजन करके प्रैक्टिस करके आप सॉल्व कर सकते हो, आप क्वेश्चंस के लेवल को अपने बढ़ा सकते हो और बढ़िया रैंक स्कोर कर सकते हो ना। तो आपको लगता है कि अगर आप बिना कोचिंग के अच्छा परफॉर्म कर लेंगे तो आपको कर लेना चाहिए, कोई इसमें दो राय नहीं है। ओके, अब मैं आ जाता हूँ आम कैटेगरी पे। ये वो लोग हैं जो पिछली दो कैटेगरी में फॉल नहीं कर रहे हैं, चाहे कोई भी क्राइटेरिया मिस हो रहा हो ना, चाहे आप डबल ड्रॉपर नहीं हैं, चाहे आपके 98 परसेंटाइल नहीं आए, अगर आपके 98 परसेंटाइल आए और आपने कोचिंग नहीं ली है तो तब भी आप अपने आप को आम कैटेगरी में रखिएगा। आम कैटेगरी में वो लोग आ जाएंगे जो शाम के क्राइटेरियाज को या राम के क्राइटेरियाज को फुलफिल नहीं कर रहे, तो सबके सब बाकी किस में आ गए, आम में आ गए। तो ये वो लोग हैं जो अभी भी अपने आप को डिस्कवर करना चाहते हैं। इन्होंने कोचिंग नहीं ली पहले, पहले इन्होंने सेल्फ स्टडी से पढ़ा 2 साल अगर पढ़ा तो, और या फिर इन्होंने बेसिकली थोड़ा-थोड़ा पढ़ा है ना, कोचिंग में उतना अच्छा नहीं पढ़ा और उतना अच्छा इनका रिजल्ट नहीं बन पाया। अब ये सीरियस पहले से बहुत ज़्यादा हैं, अब ये पढ़ाई करने के मोड में हैं, अब ये चाहते हैं कि हम कुछ अच्छा करें, हम भी एक अच्छे कॉलेज में जाएं। तो अगर आप ऐसा सब हो और आप अपने रैंक को इम्प्रूव करना चाहते हो, आपकी अभी चाहे ही जो फाउंडेशन हो कॉन्सेप्चुअल वो वीक रही हो, आपको डेफिनेटली मेंटरिंग की ज़रूरत पड़ेगी। तो आप अपना ड्रॉप ईयर वेस्ट ना करें। पहली दो कैटेगरी में देखो, मैं तुम्हें तुम्हारे ऊपर छोड़ रहा हूँ ना बात कि तुम कोचिंग लेना चाहते हो तो ले लो, नहीं लेना चाहते तो मत तो, बट यहाँ पे आपको कोचिंग ले लेनी चाहिए, चाहे वो ऑनलाइन कोचिंग हो चाहे वो ऑफलाइन कोचिंग हो। आप किसी भी इंस्टीट्यूट से कोचिंग लें, किसी भी टीचर से कोचिंग लें जिसके पास भी पुराना ट्रैक रिकॉर्ड है, जिसने बच्चों को पढ़ाया है पिछले कई सालों से। तो ये बहुत एक टफ डिसीजन कई बच्चों के लिए हो सकता है, क्योंकि आप ड्रॉप ले रहे हो। अगर आप ड्रॉप लेके घर पे बैठ के समय व्यर्थ करोगे तो फिर ड्रॉप लेने का फ़ायदा क्या, फिर आप ड्रॉप क्यों ले रहे हो, फिर तो मत ही लो उससे अच्छा। तो तो आपको डेफिनेटली प्रोफेशनल हेल्प लेनी चाहिए अगर आप इस कैटेगरी में फॉल कर रहे हैं, मतलब आपका परसेंटाइल कम आया या पिछले दो साल आपने कोचिंग नहीं ली थी, अब आप पढ़ना चाहते हो तो अब राइट टाइम है पढ़ने का आपको। लेकिन जनवरी सेशन टारगेट नहीं करना है। क्यों नहीं करना है? क्योंकि यार पहले ही आपके नंबर नहीं आए, आप जल्दबाजी करते रहे होंगे पहले, उसके कारण आपके नंबर बन नहीं पाए। अब आप फिर जल्दबाजी करोगे, फिर आपके नंबर नहीं आएंगे जनवरी में। मान लो आप क्रैश कोर्स ज्वाइन कर ले तो तीन महीने का, तो तीन महीने के क्रैश कोर्स में फटाफट सारा सिलेबस करा देंगे, फिर ऊपर ऊपर से पढ़ लिया। अरे हर बार ऊपर ऊपर से पढ़ेंगे तो नंबर भी ऊपर ऊपर से आएंगे ना, डेप्थ वाले नंबर कब आएंगे, कब हमारा परसेंटाइल इंप्रूव होगा, कब हमारा रैंक इंप्रूव होगा। तो बार बार अगर आप स्किम ही करते रहेंगे, बार बार चीज़ों को ग्लांस ही करते रहेंगे, एक एक दिन में चैप्टर निपटाते रहेंगे, तो कैसे आप देखिए, कैसे आप अपनी प्रेपरेशन को अच्छे लेवल पे ले जाएंगे। आप देखिए, अगर मैं मोर और लेस 25 चैप्टर भी मानूं एक सब्जेक्ट के, कईयों के 30 भी हो सकते हैं, तो मैं मान लो 80 चैप्टर्स मान लेता हूं, ठीक है, 25 इंटू थ्री प्लस फाइव और ले लेता हूँ, 80 चैप्टर्स मान लेता हूँ। अगर आप एक दिन में एक चैप्टर करोगे तब भी आपके दो ढाई महीने उसमें चले जाएंगे, तीन महीने ही चले जाएंगे इनफैक्ट। तो अब तक तो आपका एग्जाम आ जाएगा, लास्ट वीक्स चल रहे होंगे आपके। तो आपने क्या एक दिन में एक चैप्टर थोड़ी ना होगा यार, आपको एक चैप्टर को दो तीन दिन तो देने ही पड़ेंगे, कम से कम तीन दिन चार दिन, तभी तो अच्छे से वो चैप्टर प्रिपेयर हो पाएगा। तो इसलिए आपका टारगेट अप्रैल का होना चाहिए, ना कि जनवरी का, ठीक है। तो ये चीज़ आप मान लें कि अगर आप जल्दबाजी करते रहेंगे, देखो अगर आप शाम कैटेगरी में हो ना, if you are in the sham category then you can keep your target as January, but if you are in aam category then you can not keep your target in January, you should keep your target in April. इसका मतलब ये नहीं है कि जनवरी में हम एग्जाम नहीं देंगे, आप एग्जाम दीजिए, अगर एग्जाम होता है जनवरी में तो आप दीजिए, उससे आपको एग्जाम का पैटर्न, आपको नेचर, आपको खुद का करंट लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग वो सब पता चलेगा। बट आप अपना टारगेट जो है वो अप्रैल बना के रखें, आप अपने सिलेबस को अप्रैल के हिसाब से फिनिश करें, लेट से फेब में फिनिश करें।
ऐसा ही कुछ मैं अपने एक्सेल बैच में करवाने वाला हूँ जो सितंबर 21 से स्टार्ट हो रहा है। अब इसको आप प्रमोशन समझना चाहे तो प्रमोशन समझ लें, क्योंकि हर फिल्म स्टार प्रमोशन करता है अपनी मूवी जो रिलीज़ होने वाली है। तो मैं फिल्म स्टार तो नहीं हूँ, बट मैं प्रमोशन तो करना ही चाहूँगा, क्योंकि मैं बैच लेके आया हूँ। मैं चाहता हूँ कि आप लोगों का कुछ फ़ायदा हो। अगर आप अफोर्ड कर सकते हैं, अगर आप नहीं अफोर्ड कर सकते तो यूट्यूब पे कंटेंट है, that is always available. But आप ये देखिए कि अगर आप खुद से पढ़ेंगे और अगर आप ये प्रोफेशनल हेल्प लेके पढ़ेंगे तो डिफरेंस तो उसमें आएगा, that is definitely understandable. But if you are unable to afford that also I can understand, but I am helpless to do anything in that regard. But फिलहाल आप देखिए, अगर आप ड्रॉप कर रहे हैं एक्चुअल में और आप कोचिंग के लिए ढूंढ रहे हैं किसी को, तो आप हमारे अनअकैडमी प्लस प्लेटफॉर्म पे आके एक्सेल बैच जो ड्रॉपर का 21 सितंबर से स्टार्ट हो रहा है उसको ज्वाइन कर सकते हो, जो कि फरवरी तक चलेगा। तो फरवरी तक हम आराम से सिलेबस ख़त्म करेंगे और फिर मार्च में आप रिवीजन करके अप्रैल में अपना टेस्ट दे सकते हैं। तो बेसिकली टारगेट हमारा क्या रहेगा इस एग्जाम में भी, अप्रैल का ही टारगेट हमारा रहने वाला है इस पर्टिकुलर बैच में। ये बैच स्टार्ट होगा 21 सितंबर से। बहुत ही एक्सपीरियंस फैकल्टी है। आप मेरा referral code Vineet live use करके जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि 10 सितंबर से प्राइजेस बढ़ने वाले हैं अनअकैडमी के, तो फिर आपको ज़्यादा कॉस्टली पड़ेगा। अभी शायद 1 ईयर का सब्सक्रिप्शन आपको अराउंड 27,000 में पड़ेगा। एक और बैच भी हमारा आ रहा है वो 2022 एस्पिरेंट के लिए, अगर आपकी नज़र में कोई हो जो ढूंढ रहा हो तो आप उसको रेकमेंड कर सकते हैं। Okay, so I think that is it. ये मैंने आपकी जो क्वेरीज मेरे को पिछले दिनों में मिली वो सारी मैंने आंसर कर दी हैं। फिर भी और कोई क्वेरीज रह गई हैं तो फिर से वीडियो के नीचे कमेंट करें, उन पर मैं फिर से एक नया वीडियो डालूंगा और उन क्वेरीज को आंसर करने की कोशिश करूंगा। आप कुछ भी मेरे से पूछना चाहें तो प्लीज़ अपनी बैकग्राउंड ज़रूर मेरे को बताएं, ताकि मैं आपके करंट लेवल को अंडरस्टैंड करके आपको बेटर तरीके से गाइड कर पाऊँ। Alright, that is it for the day. I will see you soon in my next video. Till then, thank you and all the very best.